किसी का 250 स्क्वायर फीट से छोटा रूम है तो प्रॉब्लम ये नहीं है कि वो 5.1 soundbar ले नहीं सकता और वो सराउंड साउंड को एंजॉय नहीं कर सकता। प्रॉब्लम ये है कि अगर वो 5.1 soundbar लेगा तो उतने छोटे रूम के अंदर सराउंड साउंड तो छोड़िए, सेपरेशन, साउंड स्टेज कुछ पता नहीं चलेगा और आपको सिर्फ चार डब्बे you know आवाज करते हुए सुनाई देंगे। बट उस चीज़ का एक सोल्यूशन है। आप एक ऐसी dolby audio की soundbar लें जिसमें आपको एक virtual surround का इफेक्ट सुनाई दे, और ऐसी एक soundbar मैंने ढूंढी है। Zebronics की 9102 मेरे पास इस समय है। पिछले दो महीने से इसे लगातार मैं टेस्ट कर रहा हूँ अलग अलग रूम्स में, और आज मैं इसका ट्रू व्यू करके आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसी soundbar है ये और किसके लिए बेस्ट सूटेबल है। जरूरी थोड़ी है कि सेल में सिर्फ आप ही लोग खरीदते हैं। मैंने भी दिवाली सेल के अंदर ये वाली soundbar खरीदी थी, और इसका कहने का मतलब ये है कि Zebronics ने मुझे ये soundbar ना ही भेजी है और ना ही पैसे दिए हैं इस video को बनाने के लिए। और मैं इस soundbar को लगातार दो महीने से सिर्फ टेस्ट ही नहीं कर रहा हूँ, अलग अलग रूम्स के अंदर टेस्ट करने के बाद इससे हमने कई सॉन्ग्स को रिकॉर्ड किया और रिकॉर्ड करने के बाद अपनी ड्राइव पे अपलोड करके उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है ऑडियो फाइल्स का, ताकि आप इस soundbar से निकलने वाली ऑडियो को सुन पाएं और एटलीस्ट एक अंदाजा लगा पाएं कि ये soundbar है कैसी। और जो मैं आपको इस video में बताऊंगा ना, वो आपको सुन के इतना मजा आएगा, आप तुरंत जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इसका लिंक दिया है आपको, वो मेरा अफिलिएट लिंक है, प्लीज उससे परचेज करके इस चैनल की थोड़ी सी मदद करिएगा। लेकिन वो आप बाद में करेंगे, पहले आपको जरा इसकी लुक्स के बारे में बताऊं। ये लुक्स बिल्कुल वैसी ही हैं जो आपको Zebronics की किसी और soundbar के अंदर देखने को मिलेगी। आगे फ्रंट पे आपको metal grille which is in grey colour which looks really premium, और ऊपर आपको पियानो ब्लैक फिनिश देखने को मिलती है, और दोनों तरफ आपको आरजीबी लाइट्स देखने को मिलेंगी इस soundbar में, which are really trendy। और अपनी पसंद या नापसंद के हिसाब से आप इसे चेंज या फिर ऑफ ऑन कर सकते हैं through remote control also and through the buttons on the sound bar also, which is good and convenient. और बटन्स आपको soundbar की एक साइड पे दे रखे हैं जहां पे आपको input on off, volume plus या माइनस की भी ऑप्शन मिलेगी, और साथ में आपको कनेक्टिविटी ऑप्शन soundbar की सारी पीछे देखने को मिलेगी, जहां पे आपको HDMI, ARC, optical port, USB, aux और ब्लूटूथ 5.0 की कनेक्टिविटी देखने को मिलती है। और इसके साथ आपको सबवूफर लगाने की, yes it is a wired subwoofer, subwoofer लगाने का भी इनपुट मिलेगा। नाउ ये वायर्ड सबवूफर है तो कोई प्रॉब्लम है? एक्चुअली नहीं है, और यही मैं आपको आगे समझाने वाला हूं कि क्यों, बट वो सब थोड़ा बाद में बताऊं, नहीं पहले आपको सबवूफर के बारे में बताता हूं। This is a very very good subwoofer. इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और ये 6.5 इंचेस का सबवूफर है। इसमें आपको बेस बहुत जबरदस्त मिलेगी, लेकिन पहले आपको प्रैक्टिकल पूरा ऑडियो टेस्ट सुनाता हूं ना, सुनिए।
आप में से कई लोग टेबल के ऊपर सबवूफर रखते हैं या फिर अपने टीवी कंसोल के ऊपर रखते हैं। Please do not do that. Subwoofer को जमीन पे रखिए। अब आपको ऑडियो क्वालिटी के बारे में बताऊं तो आपको जो मजा आया ना, वो मजा इसलिए आया कि ये एकदम ब्लास्ट ऑफ पावर है। ये जो 240 वॉट का आउटपुट है soundbar का और सबवूफर का, that is really really good power. और ये आपके 250 या उससे नीचे के स्क्वायर फीट के रूम के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। The sharpness that you heard is absolutely perfect on dot. देखो, ज्यादा शार्पनेस होगी तो होगा क्या, वो जो डीजे वाले बाबू वाला you know जो आपको रोड पे मिलते हैं स्पीकर, मैंने आपको एक अपने पिछले video में दिखाया था, वैसे वाली ऑडियो नहीं है। The sharpness is adequate और आपको वो हाई नोट्स में बहुत सही तरीके से सुनाई देती है। और उससे होता क्या है, आपको मिड नोट्स भी अच्छे सुनाई देते हैं, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल, और आपको बेस भी अच्छी सुनाई देती है। अब बेस इसमें you know to my liking it is slightly overpowered. इसका मतलब ये है कि आपको बेस इतनी ज्यादा मिलने वाली है इसके अंदर कि ये आपके रूम को शेक करेगा। आपको ध्यान में क्या करनी है, दो चीजें। पहली, आपको सबवूफर को रखना है जमीन पे। Please put it on the ground, do not put it on you know above your console, या फिर आपने कोई भी अगर टीवी कैबिनेट बना रखा है उसके ऊपर प्लीज मत रखें, आप सारी soundbar के ऑडियो का बिल्कुल कचरा कर देंगे। Please don't do that. दूसरी चीज, आपको बेस को बिल्कुल न्यूट्रल रखना है। इसमें आप प्लस थ्री फोर फाइव तक जा सकते हैं, प्लीज don't do that. आपको जीरो पे रख के ही एकदम बिल्कुल वाइब्रेटिंग बेस मिलेगी और ये बेस बहुत ज्यादा है। अगर मैं इसे अपने हिसाब से ट्यून करूं तो शायद बेस को माइनस टू पे सुनूं तभी मुझे ज़्यादा मज़ा आएगा। You know बहुत ज़्यादा अच्छी बेस है and for bass lovers I think this is a तोहफा। मुझे बहुत अच्छी ऑडियो क्वालिटी इसकी लगी। मिड नोट्स बिल्कुल परफेक्ट है, बेस मेरी लाइकिंग से थोड़ी ज़्यादा होने के बावजूद भी मिड नोट्स यानी डायलॉग्स आर सो क्लियर. सुनाई देता हूँ आपको, ये ऑडियो वीडियो टेस्ट सुनो आप पहले, सबसे पहले। आपने शार्पनेस सुनी मिड नोट्स में यानी वोकल्स में, आपको वोकल्स की शार्पनेस से क्या समझ में आया? यही ऑडियो वीडियो टेस्ट का मैंने ऑडियो सैंपल भी आपको ऑडियो फाइल्स के अंदर दिया है, इसको बहुत ध्यान से सुनिए। आपको वोकल्स को जब सुनेंगे तो आपको एहसास होगा कि एक एक वर्ड जो भी वोकल्स का है वो बिल्कुल क्रिस्प और क्लियर है।
आपको क्रिस्पनेस की ही ज़रूरत है दोस्तों। आपने अपने घर में शादी में बजने वाले डीजे स्पीकर को नहीं लगाना है, आपको एक सही ऑडियो सिस्टम चाहिए जिसके अंदर बिल्कुल सही प्रपोर्शन में सारे नोट्स आ रहे हों, बेस, वोकल्स और हाई नोट्स, उसी से आप एंजॉय करेंगे। ज़्यादा बेस लेने से देखो बहुत इजी होता है किसी भी soundbar के लिए ज़्यादा बेस प्रोड्यूस करना। 120 वॉट की ये soundbar है, 120 वॉट का ये सबवूफर है। करना सिर्फ ये है कि इसके अंदर आपको पावर ज़्यादा देनी है और इसके अंदर आपको पावर कम देके लो रेंज ड्राइवर्स डाल देंगे। लेकिन इसके अंदर क्या करा गया है, चार फुल रेंज ड्राइवर्स डाले गए हैं। अब कई लोग ये कहते हैं कि ये वाली जो soundbar है ना वो एक ज़ेब्रॉनिक्स की ही 5.1 soundbar आती है, उसी की 2.1 वर्जन है। No, it is not a fact. इस soundbar के अंदर चार ड्राइवर्स हैं और ये चारों ओवल शेप 3.35 इंच के ड्राइवर्स जो आपको मैजिक करके दे रहे हैं, उसकी वजह से आपको dolby audio की सपोर्ट भी मिल रही है। Now Dolby का लाइसेंस मिलने का मतलब ये है कि आपको ये फुल रेंज ड्राइवर्स हर तरीके की फ्रीक्वेंसी को उसी तरीके से प्ले कर रहे हैं जिस तरीके से वो डिजाइन करी गई है, जिस तरीके से वो ट्यून करी गई है। Now that is why I just simply love this sound bar. आपको इसके अंदर बिल्कुल वही नुआंसेस पता चलेंगे, चाहे वो मैं ऑडियो की क्रिस्पनेस बोलूं, चाहे मैं वो छोटे-छोटे आवाज़ के उतार चढ़ाव बोलूं, या फिर बैकग्राउंड में बजते हुए music score, you know you know जो भी म्यूजिक होता है बैकग्राउंड का, उसकी छोटी-छोटी you know झनक बोलूं, वो सब आपको इसके अंदर सुनाई देगी। और इसीलिए 9102 in this price range has become my new favourite. और ये मेरे हिसाब से एक तोहफा soundbar है। अब आपको इसके प्रोज एंड कॉन्स सबसे पहले बताता हूं। 2024 के अंदर जिस समय मैं ये video शूट कर रहा हूं उस समय ये soundbar अप्रॉक्सीमेटली 10,000 रुपीस की है। इसके लिंक्स आपको दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उनसे खरीदेंगे तो इस चैनल की थोड़ी सी मदद होगी, जिससे हम इस टाइप के प्रोडक्ट्स को खरीद के बार-बार आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं और कंपैरिजन्स भी बनाते हैं। अब आपको सबसे पहले इस soundbar का एक कॉन बताता हूं जो मुझे लगा। इस soundbar के अंदर आपको वायर्ड सबवूफर मिलता है। ये बहुत सारे लोगों के लिए एक कॉन हो सकता है। वायर की लेंथ अप्रोप्रिएट है, आपको इसे ज़मीन पे रखना है, ये मैं आपको इस video के अंदर 2-3 बार पहले बता चुका हूं, लेकिन जहां पे भी आप इसे रखेंगे, soundbar जहां पे लगाएंगे उससे ज़्यादा दूर रखेंगे ही नहीं। सो इसलिए वायर की लेंथ बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। ना ये कौन कुछ लोगों के लिए है, लेकिन मेरे लिए क्यों नहीं है, क्योंकि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि एक वायर्ड सबवूफर मुझे मिल रहा है, यानी इस soundbar से सबवूफर को पावर जा रही है या सबवूफर अपने आप पावर ले रहा है, that does not make any difference. मुझे ऑडियो क्वालिटी से फर्क पड़ता है। For me these drivers, four drivers are doing simple magic. ये मैजिक इसलिए हो रहा है क्योंकि ये जो dolby audio की सपोर्ट आपको इसमें मिलती है, ये इस वजह से मिलती है क्योंकि इसकी क्लैरिटी बहुत जबरदस्त है। ये क्लैरिटी, ये शार्पनेस, ये क्रिस्पनेस और आपको जो ज्यादा डिटेल सुनाई देगी अब ऑडियो में, यानी मैंने आपको एक एग्जांपल से बताया था बैकग्राउंड स्कोर के अंदर अगर आपको कोई भी छोटी डिटेल बहुत अच्छे से सुनाई देने लगे, that is called absolute clarity. तो ये जो चीज़ है ये मुझे बहुत अच्छी लगी। इनफैक्ट मुझे बेस के अंदर भी बहुत अच्छी क्लैरिटी मिलती है। Now I tell you another thing, अगर आपके रूम के अंदर अकूस्टिक्स बहुत प्रॉपर हैं, लेट्स से आपके रूम के अंदर कर्टन्स अच्छे लगे हैं, ऑब्वियसली सबके रूम्स में लगे होते हैं, but I am just trying to tell you something, एक सिचुएशन बता रहा हूं। आपके रूम्स में अगर अच्छे कर्टन्स लगे हैं, आपके रूम में अलमीरा है, कपड़े हैं, you know obviously सबके रूम में होते हैं, then this sound bar will give you a virtual surround sound also. Now ये मेरे लिए थोड़ी हैरानी की बात थी, ये एक चौंकाने वाली बात थी। कुछ गानों में मुझे एक्चुअल में virtual surround मिली एंड ये दो पर्टिकुलर ड्राइवर से हो रही है, इस ड्राइवर से और इस ड्राइवर से। There are two drivers here also, उनसे नहीं, ये इनसे हो रही है। Now these two drivers are responsible for giving you more mid notes, which is really really sharp and एकदम सर्ज ऑफ पावर आपको जो मिलता है आपकी तरफ जो आता हुआ, that is really beautiful. इसीलिए मैंने बोला कि 240 वॉट की ये sound bar, I think it is very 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 good for all those people जो 250 स्क्वायर फीट या उससे नीचे के रूम के अंदर रहते हैं और वो अपने रूम के अंदर एक virtual surround का मैजिक ढूंढ ढूंढते हैं। 5.1 मत लो दोस्तों, आपको ये soundbar लेनी चाहिए, आपको virtual surround इससे मिलेगी and this is beautiful according to me. Sound bars के मैं बहुत सारे और वीडियोस भी बनाता हूँ। मेरी साउंड बार्स की रिकमेंडेशन आप चेक कर सकते हैं vmone soundbar 2024 list में, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर ही देखने को मिलेगी, बिल्कुल ऊपर। आपको उसे क्लिक करके अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है। आपको मेरे साउंड बार्स के और वीडियोस भी देखने चाहिए, दो सजेशंस मैं आपको यहाँ देके जा रहा हूँ, आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। आपको कैसा लगा ये वाला video बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में, और वेट करिए, एक बहुत बड़ा कंपैरिजन video आने वाला है। साउंड बार्स को मैं कंपेयर करूंगा सारे ब्रांड्स की एक साथ, ताकि आपको ये पता चले कि best soundbar कौन सी है आपकी प्राइस रेंज में। मैं आपको फिर मिलता हूं अपने अगले video में बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए thank you very very much.